Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Class 8 ka maths R S Aggarwal chapter number first rational numbers, जिसकी Exercise 1a का क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 है हमारे पास, which of the following statements are true and which are false. ठीक है, ये कुछ स्टेटमेंट्स आपको दी हुई है, टोटल नंबर ऑफ स्टेटमेंट 3 है यहाँ पर। ठीक है, इनको आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट आपकी ट्रू है और कौन सी स्टेटमेंट फॉल्स है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है every whole number is a rational number. Every whole number is a rational number. तो सबसे पहले बात करते हैं होल नंबर्स की। तो होल नंबर्स कौन-कौन से होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए होल नंबर्स हमारे होते हैं जीरो से स्टार्ट होते हैं और कहाँ तक चलते हैं, इन्फिनिटी तक। तो जीरो टू इन्फिनिटी जो होते हैं वो होल नंबर्स होते हैं। ठीक है, तो 0 1 2 3 4 एंड टू इन्फिनिटी, क्लियर है। तो जीरो से स्टार्ट होंगे और इन्फिनिटी तक हमारे चलेंगे। वो कौन होते हैं हमारे, वो होते हैं हमारे होल नंबर्स। अब मुझे एक बात बताइए, क्या ये जितने भी होल नंबर्स हैं वो Rational Numbers होते हैं? जी हाँ, बिल्कुल Rational Numbers होते हैं। कैसे? देखिए जीरो जो होता है ना, ये भी एक रेशनल नंबर होता है। जी क्यों? क्योंकि जीरो को हम क्या लिख सकते हैं, जीरो अपॉन वन लिख सकते हैं। क्लियर है, जीरो अपॉन वन लिख सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ रेशनल नंबर हो सकते हैं क्या। तो रेशनल नंबर की कंडीशन, Rational Numbers कौन क्या होते हैं, तो Rational Numbers होते हैं पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में। किस फॉर्मेट में होते हैं? पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में। और पी एंड क्यू जो होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे इंटीजर्स होते हैं। पी एंड क्यू क्या होते हैं, हमारे इंटीजर्स होते हैं, ये बात ध्यान रखना। एंड क्यू की एक कंडीशन होती है, Q is not equal to zero होना चाहिए। जो क्यू होता है ना वो जीरो नहीं होना, क्यू जीरो नहीं होना चाहिए, ये बात ध्यान रखना। तो देखिए यहाँ पर जीरो अपॉन वन, जीरो के नीचे क्या होता है, डिफॉल्ट वैल्यू क्या होती है हमारी, 1 होती है, ये बात ध्यान रखना। तो जीरो अपॉन वन है, zero upon one means P upon Q के फॉर्मेट में है और Q is not equal to zero, जी हाँ Q is not equal to zero है, क्यू यहाँ पर 1 है, पी की कोई कंडीशन नहीं, पी जीरो हो सकता है, पॉसिबल है। ठीक है, तो P and Q are integers, आपको पता है जीरो इंटीजर्स होता है एक, तो P and Q are integers and Q is not equal to zero, जी हाँ जीरो अपॉन वन सेटिस्फाइड कर रहा है, मतलब जीरो क्या है हमारा एक रेशनल नंबर है, ये बात ध्यान रखना। जीरो क्या होता है हमारा रेशनल नंबर होता है। अब देखिए 1 की बात करते हैं तो 1 2 3 4 ये सभी हमारे रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि कोई सा भी नंबर उठा लो, फॉर एग्जाम्पल 4 उठा लो, 4 के नीचे क्या है 1 है, कोई भी नंबर है, मान के चलिए 100 है, 100 के नीचे भी 1 है, मान के चलिए 404 है, 404 के भी नीचे 1 है। तो जितने भी पॉजिटिव इंटीजर्स है, जितने भी पॉजिटिव वैल्यूज है, पॉजिटिव नंबर है, उनके नीचे क्या होता है, डिफॉल्ट हमारा 1 होता है। पॉजिटिव छोड़ो, नेगेटिव इंटीजर्स के भी हमारा डिफॉल्ट क्या होता है, डिनोमिनेटर में 1 होता है। जैसे फॉर एग्जांपल माइनस ट्वेंटी थ्री लिखा, माइनस ट्वेंटी थ्री डिवाइडेड बाय कुछ भी नहीं लिखा मैंने, तो डिफॉल्ट क्या है यहाँ पर 1 है, ये बात ध्यान रखना। तो पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में हो गया, P and Q are integers है, जी हाँ P and Q are integers है बिल्कुल, and Q is not equal to zero भी है, तो मतलब माइनस ट्वेंटी थ्री जो होगा वो भी हमारा रेशनल नंबर होगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो every whole number is a rational number, जी हाँ होल नंबर्स में क्या आते हैं, पॉजिटिव नंबर्स ही तो आते हैं, तो पॉजिटिव नंबर्स Rational Numbers होते हैं। तो जी हाँ, ये कंडीशन जो है, जो स्टेटमेंट दी हुई है, ये क्या है हमारी, ट्रू है। क्लियर है बात। चलिए फर्स्ट वाला मैंने आपको समझा दिया, सेकंड वाले की बात करते हैं। सेकंड वाले की बात करते हैं, every integer is a rational number. अब मैं इसे रब कर रहा हूँ, अब मैं आपको समझाता हूँ every integer is a rational number. तो इंटीजर की बात करते हैं, इंटीजर होते क्या है सबसे पहली बात, ठीक है। अब देखो मैं आपको है ना डायरेक्टली नहीं बता रहा हूँ ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, मैं आपको समझा भी रहा हूँ, स्टेटमेंट को भी मैं समझा रहा हूँ कि क्या होता है। तो देखिए every integer is a rational number. तो इंटीजर को हम क्या करते, क्लासीफाइड करते हैं दो कैटेगरी में, कौन सी, पॉजिटिव और एक नेगेटिव, है ना। दो टाइप के होते हैं इंटीजर्स, पॉजिटिव और नेगेटिव। और एक होता है हमारा जीरो, ये भी एक इंटीजर है। क्या होता है, एक जीरो। जीरो जो होता है इसको अलग कैटेगरी में इसलिए रखा है, ना तो ये पॉजिटिव होता है और ना नेगेटिव होता है, ये दोनों ही नहीं होता है। क्लियर है, ना तो ये जीरो पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, नीदर भी पॉजिटिव नॉन नेगेटिव, ये बात ध्यान रखना जीरो की कंडीशन। अब देखिए पॉजिटिव इंटीजर अगर हम बात करें तो पॉजिटिव में one two three four five six and to infinity चलता है। नेगेटिव इंटीजर में बात करें तो माइनस वन से चलेगा, minus one minus two minus three and to infinity चलेगा, ठीक है। यहाँ पर पॉजिटिव की बात करें one two three positive positive to infinity and minus three minus infinity. Clear बात। तो every integer is a rational number, जी हाँ every integer is a rational number. जितने भी इंटीजर्स हैं वो रेशनल नंबर है क्या, जी हाँ। वन टू थ्री टू इन्फिनिटी जाओ आप, आराम से रेशनल नंबर बनेगा। माइनस वन माइनस टू, अभी मैंने आपको बताया जितने भी इंटीजर्स होते हैं वो रेशनल नंबर ही तो होते हैं। माइनस ट्वेंटी थ्री है मान के चलिए, तो माइनस ट्वेंटी थ्री अपॉन क्या होगा, डिफॉल्ट वैल्यू वन होगी, तो ये क्या है हमारा रेशनल है, ठीक है। माइनस ट्वेंटी थ्री इंटीजर है, माइनस वन जीरो जीरो वन लिखा मैंने, तो ये भी क्या है हमारा, मतलब जितने भी नंबर्स हैं वो हमारे क्या होते हैं, रेशनल नंबर होते हैं, ये बात ध्यान रखना। क्लियर। तो जीरो भी हमारा क्या होता है, रेशनल नंबर, वो मैंने आपको बताया था। तो ये भी कंडीशन हमारी क्या है भैया, ये भी हमारी कंडीशन ट्रू है, जितने भी इंटीजर्स हैं वो क्या है हमारे रेशनल नंबर है। अब देखिए यहाँ पर zero is a whole number but is not a rational number. क्या बोल रहा है ये, बोल रहा है अपने को कि भैया जीरो जो है वो होल नंबर है लेकिन रेशनल नंबर नहीं है। किसने कह दिया ऐसा, किसने कहा कि भाई जीरो होल नंबर है? जी हाँ, जीरो तो होल नंबर है लेकिन रेशनल नंबर नहीं है, ऐसा किसने कह दिया? नहीं है। अभी मैंने आपको प्रूफ करके बताया कि जीरो होल नंबर तो है लेकिन जीरो के नीचे क्या होता है, डिफॉल्ट वैल्यू हमारी वन होती है। क्यों होती है? क्योंकि जीरो एक इंटीजर होता है और जितने भी इंटीजर्स होते हैं उनके नीचे डिफॉल्ट वैल्यू जो डिनोमिनेटर होता है वो क्या होता है हमारा वन होता है, ये बात रखना। तो जीरो क्या होता है, एक इंटीजर होता है और इंटीजर के नीचे क्या होता है हमारा वन होता है, तो डिफॉल्ट वैल्यू वन। और ये क्या बना रहा है हमारा पी अपॉन क्यू का फॉर्मेट बना रहा है। P and Q are integers, जी हाँ जीरो एंड वन इंटीजर्स है, and Q is not equal to zero, ये भी एक कंडीशन लग रही है यहाँ पर। देखो क्यू जो है वो हमारा जीरो भी नहीं है, वन है यहाँ पर, तो कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है, मतलब जीरो जो होता है वो क्या होता है हमारा रेशनल नंबर होता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो हुई ये गलत हुई, ये फॉल्स है, ये क्वेश्चन गलत कह रहा है, ये स्टेटमेंट गलत कह रहा है ऐसा कि जीरो रेशनल नंबर नहीं है, जबकि जीरो हमारा क्या होता है, रेशनल नंबर होता है। क्लियर है बात, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.